कहते हैं चोटी मोटी कामनी सबही 20 की बैल बैरी मारे दाव से ये मारे हस्क है पाकिस्तान की विदेश मंतरी के साथ रूसी विदेश मंतरी ने ये क्या कर दिया कि मीटिंग छोड़ कर भागी जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ पूतिन अब और क्या करने वाले हैं 167 युद्धपोत 12 पंडुबियां 89 फाइटर जेट अब रूस ने कहां पे हाहकार सुरू कर दिया है और जहां एक तरफ रूस ये सब कुछ कर रहा है तो वहीं भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रिमेंट का एलान करके अमेरिका के लिए मुश्किल क्यो खड़ी कर रहा है जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है आये जानते हैं इन खबरों को विस्तार से हमने आपको कली बताया था चीन को लगातार दूसरी बार पचार कर अमेरिका भारत का बना रहा टॉप का बिजनेस पार्टनर भारत और अमेरिका के बीच जो ब पूरी तरीके से सफल होता हुआ दीख रहा है कि अमेरिका के साथ हमें अपना बैपार को बढ़ाना है और चाइना के साथ दीरे-दीरे हटना है लेकिन इन सब के कुरम में अब भारत और रूस ने एक बड़ा एलान कर दिया है अमेरिका को यह बड़ा जटका लगेगा दर अर्मेनिया बेलारूस कजाकस्तान किर्गिस्तान और रूस यह जो मैप में देख रहे हैं सब अड़ोसी पड़ोसी हैं इनका एक गुरूप बनाया जिसको कहा गया यूरेसियन इकोनॉमिक यूनियन यू और इसका मकसद था कि यह दुनिया भर के देशों के साथ फ्री ट्रे चाइन के साथ अगे क्यों नहीं बड़ा चाइन इसके साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट डील साइन की थी लेकिन इन देशों को भरोसा नहीं था चाइन के ऊपर यह कभी नहीं चाहते थे कि चाइना कोई बड़ी सक्ती बन जाए और चाइना रहे मार्केट पर पूरी तरी यहां पर यह चीजह है ऐसे में कहा जाए तो चाइना के लिए यह फ्री ट्रेड एग्रिमेंट बेकार ही था अब हमने देखा कि किस तरीके से यूक्रेन की डिप्टी पॉरन मिनिस्टर भारत आती है और बाद में उसके पीछे पीछे रूस अपने डिप्टी पीम को भारत भ प्री ट्रेड एग्रिमेंट साइन करने से क्या भारत को फायदा होगा या नुक्सान होगा पहले तो ये कबर एक बार को अमेरिका को हड़काएगी इसलिए अमेरिका को हड़काएगी क्योंकि अमेरिका भारत के साथ बैपार करना चाहता है लेकिन अमेरिका ने ये कहा है कि हम भारत के साथ कभी free trade agreement sign नहीं करेंगे इससे हमें कोई फाइदा नहीं होने वाला है तो वहीं दूसरी तरफ रूस ये कह रहा है कि हम भारत के साथ free trade agreement sign करना चाहते है तो आपको बता रूस और भी कारनों से करना चाहता है रूस के जो mall है न वो इस वक्त खाली है जो brand है वो brand वहां से निकल गए है और brand के निकलने के बाद हालात है इसे हैं कि mall में एकदम खाली पन आ गया है कुछ रूसी brand ने उनकी जगा ली है लेकिन जनता को चाहिए variety और रूस चाहता है कि हमारी जनता किसी तरीके से नाराज नहों उसकी जगा पे हम variety ला सके और इसी के लिए वो भारत के साथ free trade agreement साइन करना चाहरा है क्योंकि भारत इतना आकरामक नहीं है जितना आकरामक चाइना है और चाइना जिस तरीके से react करेगा भारत के उपर रूस का यकीन ज़्यादा है यही वज़ा है कि रूस चाहरा है कि free trade agreement भारत के साथ sign हो जाए और जो currency में lane dain है वो एक तय हो जाए ताकि currency में lane dain करने में कोई दिकत न हो जहां भारत को free trade agreement के लिए आमंतरित कर रहा है रूस जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं रूस दूसरी तरफ एक नया बेंड बजाने को तयार है इसे देखकर आप यही कहेंगे रूस करना क्या चाहता है किस युद्धी की तयारी कर रहा है रूसी नोसेना सोंबार को बड़े पहमाने पर नोसेनी की युद्धाब्यास के लिए उत्री हुई है और इस युद्धाब्यास में एक दो नहीं बलकी पूरी रूसी प्रसांद बेड़े को सामिल कर लिया गया है यहां पर धनादन मिसाइले चल रही है और ना सिर्फ मिसाइले टॉर्पीडो बलकी और भी कुछ बड़ा चल रहा है वैसे आपको बता दें इस युद्धाब्यास में जितनी संख्या इस्तेमाल की गई है ना ये संख्या ही बता रही है कि कुछ बड़े की प्लानिंग है 167 युद्धपोत, 12 पंडुब्या, 89 फाइटर जेट ये सब कुछ उतर गया है इस युद्धाब्यास में इसके अलावे बॉम्बर्स भी उतरे हैं और बॉम्बर्स किस तरीके से दुस्मन के युद्धपोतों पर बॉम्बिंग करेंगे इसका युद्धाब्यास किया गया है तो वहीं यहाँ पर देखने वालों में रूसी रच्चामंत्री सोयू थे इन्होंने फिर जानकारी भी दी है पुतिन को और पुतिन इस युद्धाब्यास से बहुत ज़्यादा खुस नजरा रहे हैं माने कहीं न कहीं गाज गिरेगी वैसे अक्सर ये देखा गया है जब चाइना और रूस के मिनिस्टर खास तोर पर पुतिन के साथ मिलते हैं कुछ बड़े लोग जैसे की डिफेंस मिनिस्टर गया मिलने के लिए दोनों ने मिलकर ऐलान कर दिया नो लिमिट वाली दोस्ती ह तो फिर उसके बाद कुछ इसी तरह का होता है चाइना भी आकर वापस कुछ ऐसा ही करेगा तो चाइना ने जहां यहां आकर वापस ताइवान को घेरना शुरू कर दिया है तो वहीं युद्धा भ्यास के लिए रूस ने भी सारे हतियारों को निकाल लिया है जाए एक तर एक तरफ बैठे हैं सरगई लावारों के साथ उनकी पूरी की पूरी टीम बैठी हुई है दूसरी तरफ है हमारी पडोसी देश की विदेश मंतरी हीना रब्बानी खार यह यहां पहुंची हुई थी क्यों पहुंची हुई थी 13 अप्रेल को यहां पर समरकंद सिखर सम्मे पहुंची के लिए चेलन का आयोजन किया गया उपकिस्तान टुक मैं उजब्बेकिस्तान इसके विदेश मंत्रीų ने बड़े अधिकारियों ने भाग लिया अलाकिं पाकिस्तान का विदेश मंत्री तो अब जब यह यहां पहुंची तो रूस के साथ यह बारता करना चाहती थी बारता के लिए टेबल पर भी बैठी रूसी विदेश मंतरी ने कहा तुम्हारी मां की टीम कहा गई तुमकेली ओ इन्हों ने कहा कि हम तो रूस नहीं है हमारी टीम छोटी है बाद में आएगी रूस विदेश मंतरी ने हसते हुए कहा हम तो दोस्त हैं दोस्त के लिए साइज माइने नहीं करता है लेकिन फिर भी ही इना रभमानी खान मानी नहीं और अपना बोरिया बिस्तर समेटा और मीटिंग को अधूरा छोड़कर निकल गई यह चीज क्या बता रही है यह चीज यह ब कामले में आपकी क्या रहा है कमेंट कर जरू बताएं